Hello and welcome you all. इस video में phonepe business account Banane Se Lekar ke phonepe का जो फ्री QR code होता है, जैसा कि आपने दुकान में देखे होंगे या आपने पे भी किया होगा, तो आप उस QR code को यानी फ़ोनपे QR code को कैसे फ्री में मंगाएंगे, ये पूरा प्रोसेस देखेंगे दोस्तों। और फ़ोनपे अकाउंट बनाने के बाद से आप इसे कैसे यूज करेंगे। सबसे पहले आप गूगल प्ले स्टोर से phonepe business ऐप को इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के बाद से दोस्तों आप इसे ओपन करेंगे। एप्लीकेशन ओपन होने के बाद से आपसे कुछ परमिशन मांगा जाएगा, आप इसे अलाउ कर देंगे। अब आप यहाँ पर वही फ़ोन नंबर डालेंगे जो आपके बैंक अकाउंट से लिंक है। तो मैं यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर डाल दे रहा हूँ। फ़ोन नंबर डालने के बाद से आप यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन नंबर पे ओटीपी आएगा। इस ओटीपी को ये ऐप अपने आप डिटेक्ट कर लेगा। अगर ऐसा नहीं होता है तो आप मैनुअली फिल करके और वेरीफाई पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद से आपसे यहाँ पे कुछ परमिशन मांगा जाएगा, आप फिर से इसे अलाउ कर देंगे। अलाउ करने के बाद से आप यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे। उसके बाद से यहाँ पे देख सकते हैं जैसा निर्देश दिया जा रहा है, आप यहाँ पे नेक्स्ट नेक्स्ट पे क्लिक करके और डन कर देंगे। अब आप यहाँ स्टार्ट now पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको कुछ डिटेल देना होगा। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों लिखा हुआ है बिजनेस नेम, तो ये जो बिजनेस नेम सबसे ऊपर लिखा हुआ है ना, यहाँ पर आपका जो भी बिजनेस हो आप उसका नाम टाइप कर देंगे। जैसे मैं यहाँ पे अपने चैनल का नाम टाइप कर दे रहा हूँ, SM easy tech. जी दोस्तों, तो मैंने चैनल का नाम टाइप कर दिया। उसके बाद से मैं अगला इन्फॉर्मेशन डाल दे रहा हूँ। अब ये जो ड्रॉप डाउन लिस्ट है, यहाँ से आप अपने बिजनेस का कोई कैटेगरी सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद से आपका जो भी बिजनेस हो आप इसमें से जो भी बिजनेस सेलेक्ट करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मैं यहाँ पे ट्रैवल डाल दे रहा हूँ। उसके बाद से आपने कोई बिजनेस लोगो बना रखा है तो यहाँ पे बिजनेस लोगो डाल सकते हैं। मेरे पास नहीं है, मैं यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर दे रहा हूँ। उसके बाद से आपका जो भी वर्किंग एरिया है उस जगह को ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा। आपके नीचे यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिस्ट आ जाएगा। यहाँ से उस एरिया का जो एड्रेस है उसे सेलेक्ट कर लेंगे या मैनुअली फिल भी कर सकते हैं। उसके बाद से आप यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद से एक्सेप्ट पेमेंट नाउ आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे। अब आप फिर से यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और उसके बाद से बैंक अकाउंट का जो डिटेल है उसे फिल करने के लिए एक फॉर्म टाइप का आ जाएगा। आपको यहाँ पर जो बैंक का पूरा डिटेल है उसे भर देना है। जैसे आप यहाँ पे अकाउंट नंबर डालेंगे, फिर से दोबारा आप उसी अकाउंट नंबर को टाइप करेंगे। उसके बाद से आईएफएससी कोड डाल देंगे। अकाउंट टाइप में आपका जो भी अकाउंट हो, जैसे सेविंग अकाउंट हो तो सेविंग सेलेक्ट करेंगे, अगर करेंट हो तो करेंट अकाउंट सेलेक्ट करेंगे।
बैंक डिटेल डालने के बाद से आप यहाँ वेरीफाई पे क्लिक कर देंगे। अगर आपका मंथली पेमेंट एक लाख से ज़्यादा होने वाला है तो एक्सेप्ट अनलिमिटेड पेमेंट पे क्लिक करेंगे, अन्यथा ऐसा नहीं है तो आप स्किप कर देंगे। उसके बाद से आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है कि आपका बिजनेस किस टाइप का है। मैं यहाँ पे इंडिविजुअल सेलेक्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक कर रहा हूँ। उसके बाद से आपको यहाँ पर अपना पैन नंबर डाल करके वेरीफाई कर लेना है, तो मैं यहाँ पे अपना पैन नंबर टाइप कर दे रहा हूँ। उसके बाद से वेरीफाई पर क्लिक करने के साथ ही कुछ सेकंड लगेगा, उसके बाद से आपको मैसेज आ जाएगा कि आपका जो अकाउंट है वो वेरीफाई हो चुका है। उसके बाद से आप यहाँ पे डन पर क्लिक करेंगे। अब आपका बिजनेस phonepe अकाउंट बन के तैयार है, लेकिन पेमेंट रिसीव करने के लिए आपके पास फ़ोन पे का QR code मिलना ज़रूरी है। तो ये अकाउंट बनने के दो से तीन दिन के बाद आपको मिलता है। तो हम लोग दो दिन वेट करते हैं और उसके बाद से हम फ़ोन पे ओपन करके चेक करेंगे। ओके दोस्तों, तो अब दो दिन हो गए हैं। वैसे आप 24 घंटे के बाद भी आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए हम फ़ोन पे एप्लीकेशन ओपन कर लेते हैं। एप्लीकेशन ओपन होने के बाद से आप यहाँ पे देख सकते हैं शो क्यूआर का ऑप्शन है, तो आप सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे। अगर आपका QR code तैयार होगा तो यहाँ पे दिख जाएगा। तो देख सकते हैं दोस्तों कि QR code तैयार है। अब आप इसको स्कैन करा करके किसी भी व्यक्ति से आप पेमेंट ले सकते हैं। ओके दोस्तों, अगर आप ये चाहते हैं कि आपको फिजिकल इस तरह का QR code मिल जाए जैसा कि आपने दुकानों पे देखा होगा, तो इसके लिए एक छोटा सा प्रोसेस है दोस्तों। चलिए हम यहाँ से बैक आ जाते हैं और देखते हैं कि कैसे फिजिकल QR code को मंगवाएंगे। इसके लिए ऊपर यहाँ बाईं तरफ प्रोफाइल में क्लिक करेंगे। उसके बाद से यहाँ पे देख सकते हैं मैनेज QR code का ऑप्शन है, तो आप यहाँ पे मैनेज QR code पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद नीचे यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन है रिक्वेस्ट मोर QR code का, तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। और क्लिक करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपका एड्रेस फिल करना है। वैसे दोस्तों पहले से फिल किया हुआ आता है, तो अगर इसमें कोई त्रुटि है तो आप इसको दोबारा फिल कर सकते हैं। और फिल करने के बाद से नीचे यहाँ पे रिक्वेस्ट का ऑप्शन है, आप रिक्वेस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो आपके एड्रेस पे जो फिजिकल QR code है वो आ जाएगा और आप उसका यूज कर सकेंगे। तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you for watching.